मैं जनता का प्रतिनिधि हूं और मुझे रोका गया है। मैं हाउस में इस वजह से लेट आया हूं।
ये क्या तमाशा है?
नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। मंत्री जीवेश मिश्रा के साथ पूरा विपक्ष एकजुट होकर हंगामा कर रहा है। बता दें कि जिस तरह से आज सदन में घुसते ही मंत्री जीवेश मिश्रा को रोक दिया गया, क्योंकि उस वक्त एसपी और डीएम का काफिला गुजर रहा था। ऐसे में गुस्से में बुखलाए हुए जीवेश मिश्रा ने सदन में पहुंचते ही हंगामा मचा दिया और उन्होंने बताया कि जब तक इन अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं हो जाती तब तक वो चुपचाप बैठने वालों में से नहीं है। ऐसे में जहां एक तरफ विपक्ष भी हमेशा से ही ये कहता आया है कि cm nitish kumar के अधिकारी अपनी मनमानी करते हैं, अपनी गुंडागर्दी करते हैं, आज उसी की जो तस्वीरें हैं वो bihar vidhansabha में देखने को मिली। और यही वजह है कि जैसे ही मंत्री जीवेश मिश्रा ने इस मुद्दे को सदन में उठाया, पूरा विपक्ष एक साथ एकजुट होकर हंगामा कर रहा है और अधिकारियों पर कार्रवाई करने की बात कर रहा है। तो अब विपक्ष के साथ मंत्री भी शामिल हो चुके हैं। सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा ने यह स्पष्ट कर दिया है कि इन सभी अधिकारियों पर कार्रवाई होनी चाहिए जिसने मेरे गाड़ी को रोका था। क्या कुछ हुआ इस सदन के अंदर, किस तरह से विपक्ष ने अपना समर्थन मंत्री जीवेश मिश्रा को दिया है और किस तरह से इस पूरे हंगामे को सदन के अंदर किया जा रहा है, छोड़े जाते हैं आपको उस पूरे जीते जागते तस्वीर के साथ।
मैं आपके समक्ष इसको लाना चाहता हूं। आज मैं हाउस में 5 मिनट विलंब से इसलिए पहुंचा कि विधानसभा परिसर के अंदर हमारी गाड़ी को रोक दी गई। एसपी और डीएम की गाड़ी आ रही थी और वो भी उस गेट से आती है जिस गेट से सीएम इस परिसर में आते हैं, उस गेट से एसपी डीएम की गाड़ी आ रही थी। ये चूंकि परिसर के अंदर की बात है इसलिए मैं इसको यहां रख रहा हूं, बाहर तो मैं खुद सक्षम था। लेकिन अरे बैठ जाइए, पहले हमको कहने दीजिए ना, पहले हमको कह लेने दीजिए, फिर आप बताइएगा। और हमारी गाड़ी को रोका गया और एसपी डीएम को के लिए रोका गया। मुझे लगा कि शायद सीएम साहब आ रहे हैं या सभापति या अध्यक्ष महोदय आ रहे हैं, लेकिन एसपी डीएम के लिए हमारी गाड़ी को रोका गया। ये दोषी अधिकारियों को आप आश्वासन दीजिए आसन से कि तुरंत सस्पेंड करके उस पर कार्रवाई किया जाएगा। अदरवाइज ये इस प्रकार से जनप्रतिनिधियों को अगर अपमानित किया जाएगा तो ये कहीं ना कहीं ये उचित नहीं है। इस पर मुझे आश्वासन चाहिए, मुझे आश्वासन चाहिए आसन का। आप कस्टोडियन हैं, आप क्यों रोका गया? कौन ये आसन तय करे कि डीएम बड़ा, एसपी बड़ा कि सरकार बड़ी, ये आसन तय करे आज।
माननीय मंत्री जी बैठ जाइए, बैठ जाइए।
मैं तब तक नहीं बैठूंगा।
माननीय मंत्री जी,
ये आसन तय करे आज कि एसपी बड़ा, डीएम बड़ा कि मंत्री बड़ा, सरकार बड़ा, तय करे। मैं नहीं रहना।
तय करें इसको आप। उसके लिए मेरी गाड़ी रोकी गई है और मैं हाउस में लेट आया हूं। मैं हाउस में इसलिए लेट आया हूं कि मेरी गाड़ी रोकी गई है। मैं जनता का प्रतिनिधि हूं और मुझे रोका गया है। मैं हाउस में इस वजह से लेट आया हूं।
ये क्या तमाशा है? अब।